2024 चुनाव से पहले मोदी और अमित शाह चुनाव को क्यों हाईजैक कर लिया है या करना चाहते हैं, उसका खुलासा अब हो गया है।
अब की बार, अब की बार।
100 सीटों पर भाजपा की हार पक्की हो गई है और ये opinionpoll DeshNeeti का नहीं है, ये opinionpoll टीवी मीडिया का है जो सरकारी एड्स पर चलता है। चुनाव से पहले Godi media ने भी मान लिया है कि मोदी जी की पार्टी BJP इस बार चुनाव में फिलहाल कम से कम 100 सीटों का नुकसान करने जा रही है, 100 सीटों पर हारने जा रही है। 100 सीटों पर, 100 सीट्स, 100 सीटों पर मामला फंस चुका है। तीन राज्य की 100 सीटों पर इंडिया गठबंधन ने क्लीन स्वीप कर दिया है। इंडिया गठबंधन ने क्लीन स्वीप किया है दोस्तों। ये रिपोर्ट abp-news, news-24 जैसी मीडिया संस्थानों की है। तो चलिए शुरू करते हैं opinionpoll में किस तरह से भारतीय जनता पार्टी को 100 सीटों का नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है और वहीं पर इंडिया गठबंधन को 100 सीटों का फायदा हो रहा है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का DeshNeeti पर।
DeshNeeti, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
400 पार का दोस्तों एक तरफ नारा नरेंद्र मोदी दे रहे हैं कि अब की बार 400 पार, तो वहीं एक तरफ विपक्ष को तोड़ने की कोशिश करनी पड़ रही है। अगर भारतीय जनता पार्टी, अगर नरेंद्र मोदी, अगर अमित शाह को पता है, मालूम है कि इस बार हम 400 पार करेंगे, एनडीए 400 पार करने का ताकत रखता है ये गठबंधन, फिर बार-बार विपक्ष को तोड़ने की जरूरत क्यों पड़ रही है? क्यों अरविंद केजरीवाल को जेल में चुनाव से पहले डालने की जरूरत पड़ गई? क्यों मनीष सिसोदिया जेल में है? क्यों संजय सिंह जेल में है? क्यों महुआ मोइत्रा के खिलाफ ईडी के साथ-साथ अब सीबीआई की उस मामले में एंट्री हो गई और महुआ मोइत्रा को लोकसभा चुनाव ना लड़ने दिया जाए उसकी कोशिश क्यों की जा रही है? क्यों हेमंत सोरेन, क्यों तेजस्वी यादव, क्यों अखिलेश यादव पर ईडी ने शिकंजा कसा है? ये सवाल जो है दोस्तों, इसके साथ सीटों का जो आंकड़ा है, सीटों का जो आंकलन है, जो रिजल्ट है, चुनावी नतीजे जो है, उसका एक बड़ा कनेक्शन है। क्योंकि नरेंद्र मोदी चाहे कितना भी दावा कर ले कि अब की बार 400 पार, वो नारा सफल होता हुआ हकीकत में मैदान में चुनावी मंच पर तो नजर आ रहा है, लेकिन चुनावी मैदान में नजर नहीं आ रहा, क्योंकि ग्राउंड लेवल की जो रिपोर्ट्स आ रही है उसमें यह साफ हो गया है कि 400 तो छोड़ दीजिए, जो 303 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास है उसमें भी भारतीय जनता पार्टी को 100 सीटों का नुकसान हो सकता है। इसीलिए, इसीलिए इंडिया गठबंधन को, इसीलिए विपक्ष को, इसीलिए केजरीवाल को, इसीलिए हेमंत सोरेन को, इसीलिए तेजस्वी यादव को, इसीलिए अखिलेश यादव को तोड़ने की जरूरत भारतीय जनता पार्टी को पड़ रही है।
एक एक कर मैं आपको बताऊंगी कि किन 100 सीटों पर मामला फंस चुका है और किन 100 सीटों पर INDIA alliance, इंडिया गठबंधन क्लीन स्वीप करता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों सबसे पहले केरल की बात करते हैं। केरल में अगर आप इस ग्राफिक्स को देखेंगे तो आपको दिखेगा abp-news ने ये opinionpoll जारी किया है। सी वोटर को opinionpoll है, जिसमें 2024 का सबसे बड़ा opinionpoll केरल का ये माना जा रहा है। जी हाँ, केरल जो है जहां पर भारतीय जनता पार्टी 20% वोटों के वोट जो है भारतीय जनता पार्टी को मिल सकती है। वहीं पर जो यूडीएफ है यानी कांग्रेस और वहां की जो लोकल गठबंधन है उस सरकार को 45% वोट मिलता हुआ नजर आ रहा है। वहीं पर एलडीएफ की बात करें यानी लेफ्ट की बात करें तो 31% वोट जो है वो एलडीएफ के खाते में है और 4% जो है वो अन्य के खाते में है। यानी केरल में सबसे ज्यादा वोट परसेंटेज जो है वो यूडीएफ यानी इंडिया गठबंधन के पास, कांग्रेस के पास और वहां की रीजनल पार्टी के पास है दोस्तों। वहीं पर अगर सीटों की बात की जाए तो कुल 20 सीटें हैं। केरला की कुल 20 सीटों का अगर आंकलन किया जाए, अगर opinionpoll देखा जाए तो एबीपी सी वोटर्स के मुताबिक 2024 चुनाव का सबसे बड़ा opinionpoll कुल सीट 20, जिसमें सी वोटर के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी यहां पर खाता भी नहीं खोल पाएगी। केरला में भारतीय जनता पार्टी को शून्य यानी एक भी सीट हाथ लगती हुई नजर नहीं आ रही है। मोदी के फोटो के साथ एक बड़ा सा, एक बड़ा सा गुल्ला, एक बड़ा सा जीरो, एक बड़ा सा रसगुल्ला नजर आ रहा है यहां पर। वहीं पर राहुल गांधी के फोटो के साथ एबीपी सी वोटर के मुताबिक यूडीएफ को 20 के 20 सीटें जो है वो राहुल गांधी का जो अलायंस है, जो इंडिया गठबंधन है, जो यूडीएफ है, उसको मिलता हुआ नजर आ रहा है। वहीं पर एलडीएफ को दोस्तों, एलडीएफ को शून्य सीटें और अदर्स को भी शून्य सीटें हैं, यानी 20 के 20 सीटें केरला में कहीं ना कहीं राहुल गांधी उठाते हुए नजर आएंगे। वहीं सबसे बड़ी बात दोस्तों, 2024 का सबसे बड़ा opinionpoll कुल उनचालीस सीटें यानी बयासी उत्तर प्रदेश, 48 महाराष्ट्र, 42 पश्चिम बंगाल, 40 बिहार और उसके बाद उनचालीस सीटों के साथ तमिलनाडु सबसे बड़ा साउथ में राज्य है जो सबसे ज्यादा लोकसभा की सीटों के साथ चुनाव वहां पर लड़ा जाता है। तो उन उनचालीस यानी 39 सीट्स में अगर तमिलनाडु को देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी दूर दूर तक नजर नहीं आ रही है। तमिलनाडु में दोस्तों, तमिलनाडु में BJP शून्य यानी फिर एक बार नरेंद्र मोदी की फोटो के साथ एक बड़ा सा गोल, एक बड़ा सा गुल्ला, एक रसगुल्ला नजर आ रहा है। भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु में खाता नहीं खोल पाएगी। वहां की जो रीजनल पार्टी है डीएमके, डीएमके वहां पर उनचालीस के उनचालीस सीटें ले जा रही है। वहीं एआईडीएमके जो है वो भी शून्य पर है, अदर्स भी वहां पर शून्य पर हैं। यानी सी वोटर के मुताबिक तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी के हाथ एक भी सीट लगने वाली नहीं है। उनचालीस के उनचालीस सीटें डीएमके लेकर के जाएगी, यानी भारतीय जनता पार्टी को साउथ में सबसे बड़ा राज्य तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी खाता नहीं खोल पाएगी और एक बड़ा झटका तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी को लगने जा रहा है। और ये खुलासा खुद एबीपी सी वोटर ने किया है। तो वहीं दोस्तों अगर असम की बात करें, असम के, असम में डबल इंजन की सरकार है। हेमंत विश्व शर्मा जो है वो सबसे बड़े नेता के तौर पर भारतीय जनता पार्टी में देखा जाता है। उन्हें एक तरह से नरेंद्र मोदी जी का उत्तराधिकार भी माना जाता है। ऐसे में डबल इंजन की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, हेमंत विश्व शर्मा की शर-, सरकार जो है वो असम में होने के बावजूद भी एनडीए, सिर्फ BJP को नहीं, एनडीए अलायंस को सिर्फ पैंतालीस प्रतिशत वोट जो है एबीपी सी वोटर opinionpoll के मुताबिक कुल चौदह सीटों की अगर बात की जाए तो असम में एनडीए को महज पैंतालीस फीसदी वोट जो है वोट परसेंटेज जाता हुआ नजर आ रहा है। वहीं INDIA alliance की बात की जाए तो अड़तीस परसेंट यानी कांटे की टक्कर है दोस्तों, ज्यादा फर्क है नहीं। ऐसे में एआईयूडीएफ जो है उन्हें थर्टीन परसेंट तेरह प्रतिशत वोट जाता हुआ नजर आ रहा है और आदर्श के खाते में चार प्रतिशत, यानी भारतीय जनता पार्टी एनडीए और इंडिया के बीच फासला ज्यादा है नहीं, महज छह से सात प्रतिशत वोटों का अंतर है। वहीं दोस्तों आपको मैं एक और एक और सर्वे दिखाती हूं। ये सर्वे एक्स के जरिए किया गया है और ये सर्वे हमारे जैसे पत्रकार या हमारी जैसे मीडिया ने नहीं किया, जिनके शायद फॉलोअर्स ऐसे हैं जो सच पर आधारित है, जो सत्ता से सवाल पूछने और सवाल सुनने की क्षमता रखते हैं। ऐसे में हो सकता है कि अगर हम कोई opinionpoll, अ, ट्विटर पर या अपने यूट्यूब चैनल पर जारी करें तो वहां पर ज्यादा वोट जो है, अ, आप कह सकते हैं कि वो विपक्ष के खाते में जाता हुआ नजर आएगा। लेकिन अगर news-24 या abp-news जैसे चैनल अगर किसी तरह के opinionpoll को सार्वजनिक करते हैं जहां हजारों लाखों लोग एक साथ शामिल होते हैं, अपनी राय रखते हैं, वहां पर अगर इस तरह की रिपोर्ट आती है जहां पर भारतीय जनता पार्टी को झटका नहीं करारा तमाचा पड़ जाए जनता से, तो कैसा लगेगा? इस रिपोर्ट को देखिए दोस्तों, इस, अ, opinionpoll को देखिए। news-24 का ये opinionpoll है जहां बिहार पर सवाल पूछा गया। जी हां, बिहार में जहां पर चालीस सीटें हैं बिहार में, बिहार ऐसा राज्य है जो बार-बार मैं कहती हूं देश की राजनीति की दिशा और दशा तय करती है। उस बिहार में क्या सवाल पूछा गया बिहार पर कि lok sabha chunav elections 2024 बिहार में एनडीए गठबंधन कितनी सीटें जीत पाएगा?
एनडीए गठबंधन मतलब नरेंद्र मोदी की जो सरकार है, नरेंद्र मोदी का जो गठबंधन है, यानी नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार मिलकर के कितनी सीटें ला पाएंगे, क्या क्या ऑप्शन दिया गया, एक से नौ सीटें यानी दस सीटें भी भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार मिलकर के नहीं ला सकते। दस से उन्नीस सीटें, उन्नीस से बत्तीस सीटें, बत्तीस से चालीस सीटें। वहां जनता ने साफ कर दिया दोस्तों, जनता ने साफ कर दिया कि महज एक से नौ सीटों पर ही भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार को सिमटना पड़ जाएगा। जी हां दोस्तों, बिहार में चालीस सीटें हैं, उनमें जनता का ये मान, मानना है, जनता की राय ये है कि दस सीटें भी नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी मिलकर के नहीं ला सकते। यानी नीतीश कुमार का नरेंद्र मोदी के साथ, भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन बड़ा महंगा पड़ गया है। लोकसभा चुनाव में बिहार में जहां पर पिछली बार छत्तीस से अधिक सीटें भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार मिलकर के लाए थे, एनडीए गठ, जो एनडीए गठबंधन है वो मिलकर के छत्तीस से अधिक सीटें चालीस में लाए थे, वही गठबंधन इस बार मुंह के बल गिर गया है और ये साफ हो गया है, ये जनता की राय है कि दस सीटें भी ये अलायंस जीत नहीं सकता बिहार में। यानी धोखा करना, पीठ पीछे छोरा घोपना इस बार नीतीश कुमार को बड़ा महंगा पड़ गया। वहीं दोस्तों इस रिपोर्ट को देखिए, ये दिल्ली पर है जहां पर केजरीवाल को अरेस्ट किया गया, जहां पर केजरीवाल की ईडी द्वारा गिरफ्तारी हुई। उसके बाद इस opinionpoll को आप देखिए, दिल्ली में इंडिया गठबंधन, पिछली बार एनडीए के बारे में बिहार में पूछा गया, इस बार पूछा जा रहा है कि दिल्ली में इंडिया गठबंधन को कितनी सीटें मिलेगी। कुल सीटें दिल्ली में लोकसभा सीटें सात है, सेवन लोकसभा सीट्स हैं दिल्ली में। और इस बार लोकसभा चुनाव इंडिया अलायंस में केजरीवाल और राहुल गांधी यानी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिलकर के चुनाव लड़ रही है। वो जो मिलन है, वो जो गठबंधन है कांग्रेस प्लस आम आदमी पार्टी, उस गठबंधन को कितनी सीटें मिल सकती हैं उस पर ये opinionpoll है, जहां ये सवाल पूछा गया कि दिल्ली में इंडिया गठबंधन को कितनी सीटें कितनी सीटें दी जा सकती है। शून्य से दो सीटें, दो से पांच सीटें, पांच से सात सीटें। यहां पर इक्यासी प्रतिशत लोगों ने ये माना, इक्यासी प्रतिशत लोगों ने ये माना कि इस बार दिल्ली में सात के सात सीटों पर, पांच से सात सीटें उनमें से जो इंडिया अलायंस है यानी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को मिलता हुआ नजर आ रहा है। ये एक आप कह सकते हैं कि दो हज़ार चौबीस चुनाव से पहले इतना तो साफ हो गया कि जनता की राय कुछ और है, Godi media दिखा कुछ और रही है और साथ ही साथ नरेंद्र मोदी स्टेज पर खड़े होकर चार सौ पार का दावा ठोक रहे हैं। लेकिन चार सौ पार का दावा ठोकने के बाद भी क्यों विपक्षी नेताओं की सिटिंग सीएम की गिरफ्तारी हो रही है, ये साफ दर्शाता है कि they know that they are going to lose 2024 Election. इसीलिए इसीलिए नरेंद्र मोदी, अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी को हार की डर जो है ना वो सता रहा है। और ये खुलासा तो मैंने नहीं किया, ये खुलासा DeshNeeti ने नहीं किया, ये खुलासा खुद news-24 और abp-news के सर्वे में, opinionpoll में, सी वोटर सर्वे में खुलकर के आया है कि केरला, तमिलनाडु, बिहार और दिल्ली, इन चार राज्य में भारतीय जनता पार्टी को 100 सीटों का नुकसान होने जा रहा है। अब ये नुकसान भारतीय जनता पार्टी को अपना बहुमत साबित करने में कितना महंगा पड़ेगा ये तो 4 जून को पता चल जाएगा। फिलहाल इस opinionpoll पर आपकी राय क्या है, इस रिपोर्ट पर आपकी राय क्या है? क्या आपको भी लगता है चाहे कितना भी दावा, कितना भी ईडी, कितना भी इनकम टैक्स, कितना भी सीबीआई रेड क्यों ना हो जाए, आखिर जनता जो है वो वोट के जरिए, अगर निष्पक्ष चुनाव हो, अगर ईवीएम का कोई खेल ना हो, तो निष्पक्ष चुनाव के जरिए जनता भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से उखाड़ के फेंक सकती है। ये ताकत जनता रखती है। क्या आप इस बात के साथ सहमत हैं? अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करें, share करें, आगे लोगों तक फॉरवर्ड करें, चैनल को आगे share कीजिएगा और लोगों से सब्सक्राइब भी करवाइएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाते जाते चैनल को आप भी सब्सक्राइब करें। आर्थिक तौर पर DeshNeeti की मदद करने के लिए थैंक्स ऑप्शन का इस्तेमाल करें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।